हेलो एवरिवन रादे किष्णा जै माता दी कैसे हो आप सबी आई होप कि आप बहुत अच्छे होंगे वेलकम बैक डो यो पी एस मार्बल मूर्तियार्ट आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गनेश जी की प्रतिमा बहुत ही क्यूट बहुत ही सुन्दर बनाई गई है हमारे कारेगरो द्वारा लेकिन इनकी डेफिनेशन बताने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक शेर कमेंट करें और इसको एंड तक देखे वीडियो को प्लीज बीच बीच में इसकिप ना करें इससे हमारे काम का, हमारे हुनर का हमारी कारेगरी का पता चलता है और बेल आइकन को प्रेश कर ले जिससे की हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे तो जैसा कि आप देख सकते हैं गनेश जी भगवान कितने प्यारे कितने सुन्दर लग रहे हैं दिखाई दे रहे हैं एक हाथ से आशिरवात देते हुए दूसरे हाथों में इनके मोदक यान की लड़ू है और ये सिंगासन पर बैठे हुए हैं सिंगासन भी इनका मार्बल क पाही बनाया हुए है इधर उधर आप देख सकते हैं इनकी कुशन भी कितने सुन्दर कुशन लग रहे हैं दिखाई दे रहे हैं और आप इनका चेहरा देखिए चयारे की बनावट देखिए इनके फीचर्स देखिए आन्खे कान इनके लमबे-लमबे सूंड इनकी independent पर दोनों हाथों में पुष्प है अलग-अलग कलर्स के और एक हाथ में लड़ू है एक हाथों से आशिरवात दे रहे हैं हमारे गनेश जी महाराज और गोल्डन में येलो कलर में इन्होंने धोती डाला हुआ है इस पर हलका-हलका शेडिंग भी है गोल्डन कलर से इसमें डिज गासन पर है तो कितने प्यारे कितने क्यूट हमारे गनेश जी की मूर्ती प्रतिमा लग रही है दिखाई दे रही है तो यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक शेर कमेंट करें और एक बार सेवा का मोगा अवर्शे दे हमारे यहा चैनल में वाइट मार्बल में काफि स्वारी उसमें भी मिलती है जैसे व्यतनाम राजगिरी अंबाजी जीरी मारबल उसमें भी जैसा आप ओर करना चा दे हैं तो आपको सेम ऐसा ही बना कर देंगे और आप जैसी कारेगिरी की कहना चाते हैं जैसा पर्ण रेंड करवाना स्क्रीन पर दिखाई हुए नंबर पर ये डेड़ फिट में गनेश जी भगवान वियतनाम मार्बल में है आप जैसा की देख सकते हैं कितने क्यूट कितने सुन्दर लगते हैं अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए हरे कि